यस, ये अभी इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो ड्रम यूनिट है इसमें से ड्रम यूनिट को बाहर करना है। अब ड्रम यूनिट को क्यों बाहर करते हैं, क्योंकि ड्रम यूनिट के नीचे ही जो है लगभग वो ट्रांसफ़र बेल्ट यूनिट लगी हुई होती है, उसमें स्क्रैच ना लगे, इसलिए जो है हम इनको पहले बाहर कर लेते हैं। और ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, यदि आपने यह ध्यान में नहीं रखा तो आपका क्या होगा कि ड्रम में स्क्रैच लग जाएंगे। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, जब भी आप मशीन में काम करें आपको जो है मशीन को ऑफ करके रखना है, ऊपर से प्लग भी निकाल देना है। तो जैसे यहाँ पर ड्रम यूनिट को बाहर कर दिया गया है, देखिए इस प्रकार से। फिर ये सामने से, इसके पहले और एक चीज़ करना है कि ये जो दरवाज़ा है यह भी हमको जो है ऐसे ओपन कर लेना है। तभी आप जब ये दरवाज़ा ओपन कर लेंगे, ड्रम यूनिट को ऐसे निकाल लेंगे, तभी आप जो है आगे से इसको बाहर खींचते हैं, जैसे अभी ये बताया है। ये देखिए, फिर इसके अंदर ये हैंडल होते हैं पकड़ने के, आप आराम से धीरे धीरे इसको ऐसे निकाल सकते हैं। अब निकाल करके जो है फिर इसको एक जगह पर रखना है और यहाँ से हम चेक करते हैं कि इसमें जो गियर कहीं टूटा तो नहीं है, कोई जाम तो नहीं है टोनर। यह पूरी यूनिट होती है। अगर इसके अंदर वेस्टेज टोनर भरा रहेगा तो जो ये बेल्ट दिख रहा है यह क्लीन नहीं दिखेगा आपको, इसमें कहीं ना कहीं टोनर जमा रहेगा। और वेस्टेज टोनर जाम होने से यह जो गियर है ये टूट जाता है। इस तरफ से ये जो गियर लगे हुए हैं, एक बार आप इन सबको देख लीजिए कि कहीं ये टूटे तो नहीं। यह टूटा रहेगा तो भी आवाज़ करेगा, और यदि ये कहीं से जाम है जो वेस्टेज टोनर बाहर नहीं निकल पाता है तब भी जो है उसमें आवाज़ आएगी। और जो कोड 2840 है वो हमेशा आपको दिखता रहेगा, मशीन पे शो होता रहेगा। यह वेस्टेज वाला पाइप है जो ट्रांसफ़र बेल्ट में ही लगा रहता है, पूरी यूनिट कहलाती है। इसमें ये लॉक लिया, इसमें ये यहाँ पर लॉक होता है, इसको ऐसे <coughs> साइड से ऊपर किया और ये निकल जाता है। अब आप देखिए ये पूरा जो वेस्टेज टोनर है यहाँ से होकर के ही बाहर जाता है। तो जो वेस्टेज यदि भरा होगा तो ये लॉक जब अपन खोलते हैं तो यहाँ पे भी बहुत सारा जाम होगा, तो वो दिख जाएगा आपको इस तरह से। तो अगर आप इसको क्लीन करना है, क्लीन करके वापस से इसको साफ भी कर सकते हैं। ये स्क्रू है, तीनों स्क्रू खोल लेंगे इसको।
ये तीनों स्क्रू खुलने के बाद में फिर इसको जो है निकाल लेते हैं। ये ब्लेड निकल गई, आराम से आप निकाल सकते हैं। ये ट्रांसफ़र क्लीनिंग ब्लेड इसको कहते हैं। अगर यह भी ख़राब हो जाती है तब भी जो है आपको क्वालिटी की दिक्कत आएगी। और ये देखिए ये भरा हुआ है, अब आप इसको खाली कर सकते हैं यहाँ से पूरा अच्छी तरह इसको क्लीन कर लेंगे, तभी जो आपका एरर आ रहा है वो इससे भी हट जाएगा। ये इसके अंदर एक स्पाइरल रॉड होती है जो वेस्टेज टोनर को बाहर करती है। कई बार ऐसा होता है कि वह रॉड भी टूट जाती है। वो क्यों टूट जाती है? जब हम वेस्टेज का डब्बा खाली नहीं करते हैं आगे से तो इसके अंदर वेस्टेज पूरा जाम हो जाता है। तो मोटर जो है इसको ये वाली वो ड्राइव देती है स्पाइरल रॉड को। अब जब स्पाइरल रॉड को ये मोटर ड्राइव देगी और आगे से जाम रहेगा तो ये स्पाइरल रॉड जो अंदर दिख रही है, ये वाली अंदर जो देख पा रहे हैं आप, ये टूट जाती है। तो इसका भी आप ध्यान रखिएगा। सिर्फ ट्रांसफ़र बेल्ट क्लीनिंग में यही महत्वपूर्ण चीज़ है जो आपको करना होती है, जिससे आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। क्लीनिंग करने के बाद में आप वापस से आ सकते हैं। इस ब्लेड को लगाना है तो ये ब्लेड की अपनी एक पोजीशन है और उसमें लॉक भी दिए हुए हैं, वो वहीं पर जाकर के बैठेगी। ये ब्लेड को लगाना है। अब ब्लेड को लगाने में आपको ये देखना है, जो ये रबर की ब्लेड होती है ये रोलर के ऊपर होनी चाहिए इस टाइप से। ये आपने जो देखा, जब ब्लेड हम लगाते हैं तो ब्लेड को ध्यान रखना कि ब्लेड ये रोलर के नीचे से होनी चाहिए, ठीक है, तभी वो आराम से लगेगी। बस ये ब्लेड वापस लगा दी। इसके ऊपर का कवर लगा लेते हैं हम वापस से। ये कवर लगा दिया और इसमें लॉक रहते हैं, वो कट करके आवाज़ आएगी और बैठ जाएगा। ये हिला डुला के देख लीजिएगा कि कहीं इसके अंदर गैप नहीं है या निकल तो नहीं रहा है, ठीक है। ये हो गया। अब इसको हम वापस से मशीन में लगा देते हैं। या इसकी भी एक रेलिंग होती है, जैसे आप निकालेंगे वैसा ही आप समझ करके। ये जो लॉक आप देख रहे हैं, ये ये जो पत्ती है, ये ये जो रेलिंग है, एक ये ये, पर इसमें आप जो है ऐसे बैठा करके ये बस ये हैंग हो गया। और अब इत्मीनान से उसको आराम से अंदर धक्का दीजिए। ये कट की आवाज़ आई और ये लग गया। अब बाकी का आप जो है उसमें ड्रम यूनिट लगा दीजिए। चारों ड्रम यूनिट लगाने के बाद में ये कवर जैसा खोला था वैसा लगा दीजिए। ये हो गया और अब इसको दरवाज़ा लगा दीजिए। तो यह जो है ट्रांसफ़र बेल्ट यूनिट में जो दिक्कत आती है, वेस्टेज टोनर जाम हो जाता है या ट्रांसफ़र यूनिट के ऊपर टोनर आता है जिसके कारण से कॉपी में लाइन आती है, वह सब जो प्रोसेस बताया है इसके द्वारा आप उसको क्लीन भी कर सकते हैं। और जो एरर आता है वो एरर आता है इसमें 2840, वो आप इस प्रकार से करके उसको प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर गियर टूटा है तो आप गियर को जो है बदल सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वेस्टेज टोनर का डब्बा जो है ये सामने की ओर होता है। सबसे पहले तो हमें यही देखना है, इसको निकालना है और वेस्टेज टोनर को खाली करना है। ये, ये वेस्टेज का डब्बा होता है और इसको खाली करने के लिए तो ये बहुत इजी है, यहाँ पे लॉक होते हैं, बस ऐसे करके ये बाहर आ गया। यहाँ से आप पूरा खाली कर सकते हैं। खाली हो जाए उसके बाद इसको वापस लगा देना है। ये हो गया। बस इसको निकालने के लिए प्रेस करेंगे, ये ऐसे खुल जाता है। धन्यवाद। आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाले और नए वीडियो की जानकारी आपको समय से मिल जाए। धन्यवाद।